हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Shri Shrddha टेस्ट gardening में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम ऐसी खाद बताएँगे जो आपके पौधे फूलों से बिल्कुल भर जाएँगे, चाहे वो टिकोमा हो, चाहे ऐसे सदाबहार हो और चाहे इस तरह के कनैल हो, बिल्कुल फूलों कलियों से भरा रहेगा। इस समय कनैल में कलियाँ हैं, फ्लावर भी हैं, लेकिन पहले की अपेक्षा बहुत कम है, ना के बराबर है, क्योंकि अब इसका सीज़न जा रहा है दोस्तों। और गुड़हल में भी अच्छे फ्लावर अभी आ रहे हैं। अब ये भी ठंड में थोड़ा कम हो जाएगा, लेकिन लेकिन गुड़हल में फ्लावर आते रहते हैं। थोड़ी जब दिसंबर जनवरी की ठंड तेज़ हो जाएगी तो थोड़ा फ्लावर की साइज़ छोटी हो जाती है। अभी पूरी तरह से फ्लावर खिले नहीं है, ये देखिए कम खिले हुए हैं। और कलर कितना सुंदर निखर के उस खाद को हमने दिया है, तो कितना सुंदर इसका कलर है आया है। और अभी ये खिले नहीं है पूरा, अभी सात दस हैं और धूप पूरी तरह से नहीं है, थोड़ा बादल युक्त धूप है। अभी जब खिलेंगे तो बड़े बड़े हो जाती हैं और बहुत ही खूबसूरत लगती हैं। और हाइब्रिड भी ये तो खिल के खिल चुका है और ये बड़ी बड़ी कलियों से बिल्कुल भर जाते हैं। ये पौधा ये पौधा हमारा बीमार हो गया था, हमने वीडियो शेयर किया था। और देखिए अब कितना सुंदर ये फूल एकदम से पत्तियों से भर गया है। वो उसमें, उस खाद में नाइट्रोजन तो होता ही है, साथ में सभी पोषक तत्व होते हैं जिसको डालने से देखिए इसकी ग्रोथ कितनी तेज़ हो रही है और बिल्कुल ये कलियों से बिल्कुल भरता जा रहा है पौधा। और ये देखिए छोटी छोटी कलियों से ढेर सारी। और इसी तरह ये पौधा बीमार था, ये भी देखिए एकदम कलियों से ये भर गया है, कितनी ढेर सारी इसमें कलियां आ गई हैं बड़ी बड़ी। तो दोस्तों वो खाद बहुत ही अच्छी है और पत्ते निखर के आते हैं। ये थोड़ा वाइट वाइट दिख रहा होगा, मैंने पेस्टिसाइड डाला था उसका दाग है, परसों ही छिड़काव किया था, नहीं तो बिल्कुल पत्ते साफ सुथरे रहते हैं। और ऐसी एकदम कलियां देख रहे हैं और इधर ये कलियों से बिल्कुल भरा है। बहुत ही अच्छी खाद है, आप किसी भी फ्लावर प्लांट में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स आइए बनाते हैं, किन दो चीज़ों से मिला के, तीन चीज़ों को मिलाकर मैंने बनाया ही है। तो बहुत ही अच्छी खाद है, आप एक बार डालेंगे तो बार बार उसको डालेंगे, पौधे हरे भरे रहेंगे, ग्रोथ करेंगे और ढेर सारी कलियां और फ्लावर मिलेंगे। क्योंकि जब बड़े बड़े हम फ्लावर लेते हैं दोस्तों और सोचते हैं कि हमारे पौधे पे फ्लावर लगे भी रहें और ढेर सारी कलियां मिले, तो उनको बहुत ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत होती है, हाई हाई एनर्जी की, तभी फ्लावर भी रहते हैं और कलियाँ भी खिलती रहती हैं, मानी कंटिन्यू हमको फ्लावर मिलते रहते हैं। और नहीं तो जैसे एक बार अगर फ्लावर खिल गए और फ्लावर लगे हैं तो पूरी एनर्जी फ्लावर लेता है तो कलियों को नहीं मिल पाती, तो कलियां हमारी उतनी अच्छी नहीं खिलती। पर दोस्तों साथ में एक ध्यान हमको देना पड़ेगा, जब फ्लावर लगे रहते हैं तो आधी एनर्जी तो उनमें चली जाती है, तो थोड़ा विलम्ब होता है। इसके फ्लावर चले गए हैं, मैंने पूरा तोड़ दिया था पुराने, अब ये कुछ रह गए हैं एक दो तोड़ना। तो देखिए कितना ढेर सारी बड़ी बड़ी कलियों से भरा है। इधर फ्लावर भी अब ये कुछ निकलने को ये रेडी है। तो दोस्तों चलिए हम वीडियो बताते हैं वो कौन सी खाद है।
तो फ्रेंड्स, हमारी ये खाद है, ये बन के रेडी हो गई है। ऊपर थोड़ा ये कचड़ा कचड़ा जैसा है तो ये मैंने राख डाला हवन का तो कुछ कंडे वगैरह और ये जैसे हवन की जो सामग्री वगैरह वो वो है, कोई नुकसान नहीं करेगी और फ़ायदा ही करेंगी। तो दोस्तों, ये हमारा तीन लीटर पानी है। उस तीन लीटर पानी में हमने इतना सा ये सरसों की खली डाली है। ये इतना पाँच से दस प्लांट में काम करेगा। आप सॉलिड डालो तो ये पाँच प्लांट के लिए बहुत है, लेकिन गोड़ा करके आप मिट्टी में मिला दो तो। लेकिन अगर लिक्विड रूप में डालेंगे तो ये दस से बारह पौधे में, क्योंकि डायरेक्ट जाएगा। और फिर इसके साथ हम कुछ और चीज़ भी मिलाएँगे। तो उसके साथ हमने ये मिलाया है, ये हवन की राख इतनी ही मिलाई है हमने, ऐसे लिया है। तो लिक्विड क्या है, जड़ों में तुरंत जाती है और पौधों को रिज़ल्ट देती है तो हमको लिमिट मात्रा में डालना है, फ़ायदा नहीं तो फ़ायदे के बजाय नुकसान भी हो सकता है। और सॉलिड आप एक पौधे में इत, इतना अगर बड़ा, जैसे गुड़हल और कनैल का पौधा है, बड़ा है तो एक से डेढ़ चम्मच आप डाल सकते हैं, ये आधा ही चम्मच होगा, एक से डेढ़ चम्मच। और इतनी आप सरसों की खली भी डाल सकते हैं। एक पौधे में बड़े पॉट है और 12 से 15 इंच का पॉट है और बड़ा पौधा है तो। और एक्स्ट्रा एनर्जी के लिए दोस्तों हमने इतने उतने सरसों खली राख में इतनी सी हम ये डीएपी मिला दिए हैं। ये बहुत ही फ़ायदा करती है, यानी एक्स्ट्रा एनर्जी करे। अगर इसको अभी ना मिलाएँगे तो ये दोनों ही हमारे पौधे के लिए बहुत उपयोगी है। तो दोस्तों सरसों की खली एन पी के एक अच्छा स्रोत है। नाइट्रोजन तो बहुत ज़्यादा होता है, साथ में पोटेशियम फास्फोरस होता है, उसके साथ मैग्नीशियम, आयरन, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन की मात्रा और जिंक की मात्रा पाई जाती है। यानी ये संपूर्ण पोषक तत्व है। मिट्टी की ग्रोथ, विकास अच्छा करेगा तो मिट्टी अच्छी होगी तो पौधे की ग्रोथ विकास होगा, मिट्टी उपजाऊ बनाता है, उसकी गुणवत्ता को सुधारता है। तो सरसों की खली बहुत ही अच्छा है। दूसरी उसकी तासीर गर्म होती है, तो इस समय जो ठंड का मौसम शुरू हो रहा है तो हमारे पौधों को एनर्जी के साथ साथ गर्माहट भी देगा। दूसरा दोस्तों ये फंगीसाइड का भी काम करता है, जो मिट्टी में खराब कीटाणु होते हैं उनको नष्ट करता है। दूसरा राख भी कैल्शियम, पोटेशियम, फास्फोरस का अच्छा स्रोत है और दूसरा फंगीसाइड का भी काम करेगा। और डीएपी जो है ये भी फास्फोरस और डीएपी और क्या कहते हैं यूरिया दोनों का मिक्स है। तो इसके साथ अगर हम सरसों की खली और राख के साथ थोड़ा सा मिला देंगे तो ये बहुत ही अच्छा टॉनिक मिल जाएगा, यानी बहुत ही जल्दी रिजल्ट देगा। आप डाल दीजिए पौधे में, 24 घंटे के बाद देखिए उसमें एक अलग ही चमक और हरापन रहेगा और तीन दिनों में पौधा फूलों और कलियों से दोस्तों, जैसे ये गुलदाउदी है, बिल्कुल कलियों से हमारा भरा हुआ है, आप देख सकते हैं। और ये सरसों की खली उत्तम है और उसमें ज़्यादा एनर्जी के लिए आप राख और डीएपी मिला दीजिए, फिर देखिए, इससे ज़्यादा अगर डायरेक्ट हम डीएपी डालेंगे तो मिट्टी हमारी ज़्यादा ख़राब होती है और हम मिट्टी ख़राब करना नहीं चाहते हैं। तो अगर साथ में राख जो है ऑर्गेनिक है और आ, क्या कहते हैं सरसों की खली उनके साथ थोड़ा सा मिला के डीएपी एक्स्ट्रा एनर्जी दे दें अच्छा टॉनिक का काम करेगी। देखिए कितनी बड़ी बड़ी कलियाँ अभी पूरा फूल खिला नहीं है सफ़ेद कलर का बहुत बड़ा होता है गुलदाउदी अभी सी खूब कलियाँ बड़ी बड़ी हैं। ये भी बड़ा फूल होता है अभी और वो होगा, देखिए बिल्कुल भरा हुआ है पौधा और ये छोटे से पॉट में अभी लगा है। अब इसको हम बड़े पॉट में ट्रांसप्लांट करेंगे। अभी स्पेस नहीं मिल रहा है। ये पिछले साल के सेब की हुए हमारे पौधे हैं और इसमें ये तीन साल से पौधा चल रहा है, तोड़ देते हैं, फिर से उसी में फुटुक जाता है, ना गोड़ा करते बनता ना कुछ। मैं यही टॉनिक पिला पिला के इसमें कलियाँ और फ्लावर लाती हैं। तो चलिए डालने का तरीका बताते हैं। बने रही दोस्तों मेरे वीडियो में, ज़्यादा डालेंगे तो नुकसान करेगा। इसमें सरसों की खली गर्म भी होती है, अभी इतनी ज़्यादा ठंड नहीं पड़ रही। दूसरा नाइट्रोजन बहुत ज़्यादा होता है और तीसरा राख और ये तो पौधे को चला भी देंगे तो उसका तरीका बताएँगे, कब डालना है, कितना डालना है। प्लीज़ वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स ये देखिए चार से पाँच लीटर पानी है, जड़ों में हमको डालना है, मिट्टी में मतलब तो डायरेक्ट जड़ों में जाएगा तो हमको इतना ही देना है कि बहुत ही ज़्यादा। वैसे इसको हमने अभी 24 घंटा ही डाला है और ये जब बारीक बारीक थोड़ा दिख रहा है हवन की कुछ सामग्रियाँ हैं, इसको आप तीन दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं, कुछ नुकसान नहीं होगा। ढक कर रखें, छाया में रखें। तो चलिए हमने ये क्योंकि तीनों चीज़ ज़बरदस्त मिली है तो सिर्फ हम इतना ही लेंगे, आधा लीटर। ये चार लीटर या पाँच लीटर पानी होगा तो अंदाज से ये हमने ये मिला लिया। अब हम थोड़ा थोड़ा पौधे को देंगे। फ्रेंड्स जब हम पौधे को दें तो मिट्टी में हल्की नमी बनी रहे, क्योंकि अगर मिट्टी एकदम सूखी है ये ज़बरदस्त टॉनिक जाएगी तो पौधे को नुकसान पहुंचाएगी। बिल्कुल सूखा मिट्टी नहीं होना चाहिए। ये मिट्टी सूखी थी, हमने थोड़ा पानी आधा मग्घा डाल के इनको गीला कर लिया है। अब ये देखिए एक मग्घा है, हम ये तुरंत डाल देंगे। ये देखिए चारों तरफ से, और इसी तरह का आपका ये पौधा इसमें थोड़ा ही देंगे, इसमें ज़्यादा पानी पड़ गया है, पॉट छोटा है अभी तो इतना ही डालेंगे। फिर देखिए इसका कमाल, आपको तीसरे दिन ही इसका यानी 48 घंटे में ही आपको पता चल जाएगा। तीसरा दिन तो बहुत है। नमस्कार दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। फ्रेंड्स इसको सुबह एकदम डालें या शाम को। मैंने अभी वीडियो बनाने के लिए एक पौधे में डाल दिया, नौ का समय है, धूप तेज़ हो गई है, तो शाम और सुबह का वक्त बहुत ही अच्छा, किसी भी खाद के लिए बहुत ही अच्छा रहता है।